Welcome friends, आपका एक क्वेश्चन है जिसका ये सॉल्यूशन है। यहाँ पर कहा गया कि यदि सभी विषय में हमारा मार्क्स क्या हो, पचास से अधिक हो, सभी विषय में यदि पचास से अधिक हो तो ये जो टेक्स्ट है, हमारा नाम है, वो होना चाहिए ग्रीन कलर। और यदि टोटल में से टोटल में हमारा क्या होना चाहिए पचास से कम, तो वो होना चाहिए रेड। देखिए यहाँ पर जैसे पचास से कम है सभी विषय में तो रेड कलर हो गया, और पचास से अधिक है ये सब विषय में तो हमारा क्या हो गया, ग्रीन कलर हो गया। यहाँ जैसे अभी हम नीचे आते हैं, मान लीजिए किसी में, ये यहाँ पर आठ नंबर में, इसमें हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पर पचास से अधिक मार्क्स लेकर देखते हैं, अस्सी कर देते हैं, ninety, seventy, fifty five, enter. तो देखिए यहाँ पर ग्रीन हो गया। और हम किसी में क्या कर देते हैं, यहाँ जैसे ग्रीन है पाँच नंबर में, इसमें सभी विषय में पचास से कम कर देते हैं यदि, ये हमारा क्या हो जाएगा, रेड कलर हो जाएगा, है ना। यहाँ देखिए ये हमारा नाम ऑटोमेटिक से रेड कलर हो गया, ठीक है। तो यही आपका क्वेश्चन है कि पचास से सभी विषय में अधिक तो ग्रीन, और पचास से सभी विषय में कम तो क्या होना चाहिए, रेड होना चाहिए। तो ये कैसे करते हैं चलिए देखते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले देख लेना है आपका जो मार्क्स है वो कौन कौन से सेल में है। पहला वाला तो देखिए हिंदी का मार्क्स हमारा ऊपर से देखिएगा तो डी कॉलम में, और इधर से five, D five, E five में, और फिर एफ फाइव में, और फिर जी फाइव में। अब आपको जो है नाम को कलर करना है तो हम पहले टोटल नाम सेलेक्ट कर लेंगे। फर्स्ट नाम पे करते हैं क्लिक यहाँ पर, और कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो कर लेते हैं, जो टोटल नाम है हमारा वो सेलेक्ट हो गया। अब आपको जाना है यहाँ होम मेन्यू में, conditional formatting में यहाँ न्यू रूल करना है। इसमें जो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है आपका use a formula to determine which cells to format, इस पर करना है आपको क्लिक। और फिर यहाँ देखिए जहाँ आपको ये फॉर्मूला लिखना है यहाँ आ जाना है। यहाँ हम चार कॉलम का एड्रेस देने वाले हैं, या आपको पांच कॉलम का देना हो या छह कॉलम का, तो आपको यहाँ पर बराबर पहले एंड लगा देना है, ठीक। ब्रैकेट ओपन करना है। अब आपका जो क्वेश्चन था उसमें है कि पचास से अधिक नंबर होना चाहिए तो ग्रीन कलर होना चाहिए, तो ये सब सेल का एड्रेस देकर हम ग्रेटर देन कर देंगे फिफ्टी, ठीक है। तो ये हिंदी हमारा देखिए नाइन्टी किस में है, डी ऊपर से और इधर से फाइव, यानी डी फाइव में, तो एंड ग्रेटर देन कौन सा, तो D five, D five greater than equal to fifty. D five में यदि पचास या पचास से अधिक नंबर है तो हमारा इधर कुछ होना चाहिए फॉर्मेटिंग। फिर इंग्लिश वाला मार्क्स हमारा दूसरा सेल में है यानी ई फाइव में है, तो कॉमा लगाकर इस तरह से हम ई फाइव फिर greater than equal to fifty, फिर इसी तरह से कॉमा लगाएंगे। उसके बाद वाला मार्क्स हमारा देखिए मैथ का है एफ में, यानी F five, F five greater than equal to fifty, फिर कॉमा लगाएंगे और लास्ट वाला मेरा साइंस का मार्क है इसमें जी में, और फिर इधर से five, G five, G five greater than equal to फिर से फिफ्टी, ऐसा हमने लगा दिया, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, ठीक है। ये फॉर्मूला देख लीजिए, इस तरह से हमने लिखा।
अब हमें क्या करना है, यहाँ पर फॉर्मेट में जाना है और यहाँ देखिए आपको फॉन्ट का कलर, ये जो नाम लिखा है इसका आपने कहा कि ग्रीन हो जाना चाहिए नाम, तो यहाँ से फॉन्ट हमारा सेलेक्ट है, कलर में आकर यहाँ से ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेते हैं। Then हम यहाँ ओके कर देते हैं और फिर यहाँ पर ओके कर देते हैं। इससे क्या हो रहा है आपका, जिसमें भी स्टूडेंट में सब में ये चेक करेगा, ठीक है, सब में पचास या पचास से अधिक होना चाहिए। सारे जगह में यदि सभी कॉलम में होगा, सब में जो मार्क्स है वो सब में होगा तो देखिए ग्रीन हो जाएगा। ऐसा केवल एक ही स्टूडेंट में यहाँ पर है। हम यहाँ पर देखिए इसमें जहाँ थर्टी है यहाँ पर भी पचास या पचास से अधिक कर देते हैं। देखिए दूसरा भी नाम हमारा ग्रीन हो गया। यहाँ पाँच नंबर वाले नाम पर आते हैं, इसमें थर्टी फाइव ही है एक मार्क्स हमारा, इसको फिफ्टी एट यदि कर दें तो देखिए यह भी जो है हमारा यहाँ पर देखिए फोर्टी फाइव है, इसको भी ठीक करना पड़ेगा सिक्सटी, यहाँ भी बगल में सेवेंटी एट कर देते हैं तो अभी भी नहीं हुआ, ये फोर्टी ही है देखिए, है ना, इसको हम एटी कर देते हैं तो अब देखिए यह भी नाम हमारा ग्रीन हो गया, ठीक। अब आपका फिर क्वेश्चन है कि जो नाम हमारा बच गया वो क्या होना चाहिए, तो रेड कलर होना चाहिए। आपको फिर से यहाँ क्लिक करना है, सेम तरीका अपनाएंगे, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो करेंगे, ठीक, पूरा नाम सेलेक्ट। Then आपको होम मेन्यू में यहाँ पर conditional formatting में न्यू रूल फिर से करना है वही काम। तो फिर हम यहाँ दूसरा वाला जो ऑप्शन है यहाँ अंतिम वाला, इस पर करेंगे क्लिक। यहाँ फिर से वही फॉर्मूला लिखेंगे बराबर, लेकिन थोड़ा बदलाव करेंगे एंड फिर वही पहला जो हमारा मार्क्स है वो डी फाइव में है तो डी फाइव अब यहाँ लगाएंगे, लेकिन लेस देन, केवल लेस देन लगाना है आपको, ठीक है, क्योंकि हमने वहाँ पर ग्रेटर देन इक्वल टू लगाया कि पचास और पचास से अधिक है तो ग्रीन हो जाए, पचास से कम है तो लेस देन फिफ्टी, कॉमा लगाइए, फिर E five less than fifty, फिर कॉमा लगाइए, ई के बाद F five less than fifty, फिर कॉमा लगाइए, अंतिम वाला नंबर है हमारा जी फाइव में तो G five less than fifty और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब यहाँ आएंगे फॉर्मेट में और यहाँ पर फॉन्ट के कलर में से हम यहाँ ऑटोमेटिक में आकर रेड ले लेते हैं, ओके कर देते हैं, then okay कर देते हैं। अब देखिए जो जो हमारा आपको मार्क्स यहाँ पर मिलेगा पचास से कम, वो सब में हमारा क्या हो जाएगा, रेड कलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो सही है, केवल एक ही स्टूडेंट ऐसा है जिसका सभी विषय में क्या है पचास से कम मार्क्स है, तो केवल ये हमारा रेड हुआ। बाकी देखिए और जो नाम है इसमें केवल एक विषय ऐसा है जिसमें कि इनको दो विषय है जिसमें कि पचास से कम मार्क्स है, तो इसमें कुछ नहीं होगा। तो आपके क्वेश्चन के अनुसार पचास से यदि अधिक हो सभी विषय में तो ग्रीन, और पचास से कम हो सभी विषय में तो होना चाहिए रेड। तो ये देखिए सभी विषय में इसमें पचास से कम है तो रेड है। हम यदि यहाँ पर भी सभी विषय में कोई छः नंबर में या चार नंबर में ही सभी विषय में इसका मार्क्स पचास से कम कर देते हैं, है ना, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ये ये भी हमारा रेड हो जाएगा। यहाँ पर हम कर देते हैं पचास से कम, तो सभी विषय में जैसे ही पचास से कम करेंगे तो यहाँ पर रेड हो जाएगा। और यदि हम सभी विषय में जैसे ही जो सात नंबर का नाम है उसको सभी विषय में हम पचास से अधिक मार्क्स कर देते हैं, तो पचास से जैसे ही सभी विषय में हम अधिक कर देंगे तो वो हो जाएगा ग्रीन, ठीक है।
ओके, चलिए, thank you.